हेलो गाईज, वेलकम बैक तो इली ट्रेसलिंग लेकिन गाईज, अब ज़ादा देर ना लगाते हुए, चली ये वीडियो शुरू करते हैं और करते हैं कल होने वाले एवल्यू की डायामाई शो का प्रिविव और जानते हैं कि हमें कल होने वाले डायामाई शो यूपर कौन कौन सीजी देखने हो मिल सकती है तो गाईज, सबसे पहला मैच जो के एवल्यू कल के डायामाई शो के लिए ओफिशिल एरवटाइस किया है वो है एवल्यू कमपनी के विमेंज डिविजन से एक नॉर्मल 1-1 मैच जहाँ पर हमें रूपी सो हो नायाला रोस को फेसकरती वी दिखाए देने वाली है और जो कोई सूपरस्टारों मैच जीतता वो आगे चल कर टोर्णामेंट से फाइनल के अंदर पहुच जाता और जो कोई सूपरस्टारों मैच हार जाता वो टोर्णामेंट से बहार हो जाता और तब Ruby Soho ने नायलारोज को उस मैच अंदर हराया था और Ruby Soho उस टोर्णमेंट के फाइनसी अंदर पहुच चुगी थी और इसलिए नायलारोज रूबी Soho के उपर काफी गुस्सा थी जो कि इस मैच के पीछे की पूरी बैक स्टूरी है लेकिन गाईज अगर यहाँ पर हम बात करें इस मैच की तो गाईज मुझे लगता है कि हमें यह मैच इस वी के डाया माईशो का एक बहुत ही बड़ा मैच देखने हुँ मिल सकता है क्योंकि इसके पहले भी जब हमें एवली कंपर यह डाया माईशो की उपर नाल अरोज रूबी सोह को फिसकरती दिखाए दी थी तो गाईज उँ मैच एक बहुत ही बड़ा मैच था और हमें उस मैच के अंदर इन दोनी सूपरस्टास की बहुत ही बड़ा पोफिमस देखने हुँ मिली थी इसलिए मुझे लगता है कि यह मैच इस वी के डाया माश्यू पर एक बहुत ही बड़ा मैच होगा इसलिए मुझे बड़ा मैच जोगला मैच जोके एवडली स्वी के डाया माई शो के लिए ओफिशल एड़टास किया है वो है एवली कमपनी के मेंस डिविजन से एक नॉर्मल टैक्टी मैच जहाँ पर मैं पाक और पेंटायल जोरी अम मिलकर मैलेकाइ ब्लैक या होस ओफ ब्लैक के किंगस ओफ डर्क थ्रोन यानि कि मैलेकाइ ब्लैक और ब्रोडी किंग को फिसकर दिखाए देने वाले है और अगर यहाँ पर हम बात करें इस मैच के बैक स्टोरी की तो गई जिसके पहले हमने एवली कमपनी के शोस की ओपर देखा था वो सूपरस्टार आगे चल कर मैलेकाई ब्लैक के लिए काम करता है पर सुपराइजिंगली पाक के केस में चीज नहीं बेट रही क्योंकि मैलेकाई ब्लैक ने पाक के दोना आखों के अंदर ब्लैक में स्फेक दिया है पर फिर भी पाक मैलेकाए ब्लैक के साथ काम नहीं करे ही और अब पाक का कहे ना है कि पाक मैलेकाए ब्लैक को डिस्टॉय करने वाले ही क्योंकि मैलेकाइ ब्लैक की सच्चाई पाक के सामने आच चुकी ही और इसलिए Kings of Dark Throne यानि कि मैलेकाई ब्लैक और Brody King इन दोने ने पाक को एक टैक्टीम मैच के लिए चैलेंज किया और पाक अपने फॉर्मर टैक्टीम पार्टनर याने के पेंटा एल जो रियम के साथ मिलकर मैलेकाय ब्लैक को इस टैक्टीम मैच के अंदर फेस करने वाले है और इसी backstory के साथ हमें ए match इस वी के डाय माशो यो पर देखने हो मिलने वाला है जो match मुझे लगता है इस वी के डाय माशो का एक बहुत ही बढ़ी है match हो सकता है क्योंकि गई जब कभी पाक किसे match के अंदर होते हैं तो match एक बहुत ही बढ़ी है match होता है और अज तक पाक ने इसे बहुत ही बढ़ी है matches दे है इसलिए मुझे लगता है कि ये match भी एक बहुत ही बढ़ी है match होगा पर जहां तर बात इस match की winner की तो गई surprisingly मुझे यहां पर इस लग रहा है कि पाक और Penta L0 में ये match जीतने वाले है क्योंकि Halfline में पाक केह रहे है कि पाक को पता चल चुका है कि Malikai Black की ताकत और कमजोरी क्या है तो इसलिए मुझे यहां पर इस लग रहा है कि हमें इस match के अंदर पाक Malikai Black की कमजोरी Malikai Black के खिलाफ फ्यूज करते हुँ दिखाए दे सकते है और इसलिए मुझे यहां पर इस लग रहा है कि हमें पाक और पेंटायल जोरियों में मैच जीती हुई दिखाए दे सकते है जिस पर आपका क्या कहें ना है आप मुझे कमेंट करकर बताईए पर गाई जोगला मैच जो के A.A.W.L.E. कमपनी के में इस डिविजन से एक नॉर्मल 1-1-1 मैच जहाँ पर में जॉन मुझे फॉर्मर डब्ली-वी सूपरस्टार यानि के ब्राइन केंट्रिक को फिसकरते हुई दिखाए देने वाले है और अगर आपको नहीं पता तो guys मैं आपको बतना चाहूंगा कि ब्राइन्ट कैंट्रिक डर्ब्ली-वी कमपनी के इंदर 2 फॉर्म रेन्ट के अंदर काम करें थे पर अब हाले में डर्ब्ली-वी कमपनी को एपने कंपने कंपनी से रिलिज कर दिया है और WWE Company से रिलीज होने के 24 गंटे के भीतर भीतर ब्राइन केंडिक हमें A.W.L.E. कंपणी के डायमाई शोई उपर रसल करते हुए दिखाए देने वाले है जो इतनी जल्दी केसी हो यो तो मुझे भी नहीं पता और क्या पता है मैच शुरू होने के बाद इस मैच के अंदर काफी देतर डॉमेड करने के बाद जॉन मोसली ब्राइन केंडरी क्यूब पर उनका ही WWE फिनिशर यानि की बुल्डॉक चोक लगा अगर है मैच जीतते हुए दिखाए दे अगर यहाँ पर हम बात करें इस मैच के बाद इस मैच के लिए बहुत इलंबी बैक स्टोरी है कि जब यहाँ पर यहाँ पर इस मैच ना रसल करने के बहाने डून रहे थे और इसलिए अमजेफ ने सियमपंग को अपने बहुत सारे पार्टनर्स यानि की FTR पर इसलिए हम इस वी के डाया माइच यूपर देखने हो मिलने वाला है जो तो एक काफे बड़ी चीज है पर जहाँ ता बात है इस मैच की तो गाईज मुझे लगता है कि हमें ये मैच एक बहुत बड़ा टेकनिकल मैच देखने हो मिल सकता है इस मैच के अंदर में CM Punk और MJF अपने बहुत ही बड़या बड़या मूज और बहुत ही बड़या क्लासिक रेसलिंग स्टाइल इंटिड्यूस करते हुए दिखाए दे सकते हैं और क्या पता इस मैच के अंदर CM Punk होमटान एडवनटेज मी मिले लेकिन जहांता बात है इस मैच की विनर की तो गाईज एवल ने इतना बड़ा मैच एक फ्री टेलिविजिन के उप दिया है इसलिए मुझे नहीं लगता कि इस मैच का कोई क्लीन लिजर्ट निकलेगा और इसलिए मुझे यहां पर इसा लग रहा है कि हमें इस मैच के अंदर MJF चिटिंग करते हुए दिखाए दे सकते हैं और क्या पता यहां पर चिटिंग करकर MJF ए मैच जीत जाए है क्या आगे चलकर A.E.W.L.U. Company World Tag Team Champions यानि जुरासी एस्प्रेस का क्या होता है हमें आगे A.E.W. World Heavyweight Champion Hangman Adam Page और Lance Archer की बीच में क्या क्या देखने हुँ मिलता है जो सब बाते जानने के लिए आपको हमारी चैनल के उपर इस वीक की डायमाई शो का रिवी वीडियो देखना पड़ेगा जो वीडियो अगर आप मिस नहीं करना चाहते तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करकर नोटिफिकिशन बेल और सेट करना मत भूलना पर गाईज अब में मिलता है आप सेगली वीडियो के अंदर पर तब तक स्टे हेल्दी स्टे हैपी और कीप वाचिंग इलीट एस लिंग